नमस्कार मित्रों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे YouTube channel Jyotish Gyani पर। मैं आशीष शर्मा आज आपको बताऊंगी दैनिक राशिफल। आज हम जानेंगे 12 फरवरी 2023 का दैनिक राशिफल, साथ ही पंचांग कैसा रहने वाला है ये भी जानेंगे। तो पहले हम दैनिक राशिफल जान लेते हैं, उसके बाद में जानेंगे पंचांग कैसा रहने वाला है। मेष राशि वालों के लिए आज का दिन कैसा रहेगा ये जान लेते हैं। तो आप आज के दिन सेहत और लुक से जुड़ी कोई चीज़ों को सुधारने के लिए पर्याप्त समय मिल सकता है। आपके बीते समय में बहुत पैसे खर्च किए हैं, जिसका खामियाजा आज के दिन आपको भुगतना पड़ सकता है। आज आपको पैसों की ज़रूरत होगी, लेकिन आपको पैसे नहीं मिल पाएंगे। परिवार में किसी सदस्य की खराब सेहत की वजह से घूमने जाने का कार्यक्रम जो आपने प्लान किया था वो टल सकता है। शाम ढलते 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 आपका रोमांटिक तौर पर आपका झुकाव आपके दिलो दिमाग पर छाया रहेगा। जो लोग बीते कुछ दिनों में काफ़ी व्यस्त थे, उन्हें आज अपने लिए फुर्सत के पल मिल सकते हैं। आपको महसूस होगा कि आपका वैवाहिक जीवन बहुत ही खूबसूरत है। यात्रा पर किसी हसीन अजनबी से आज के दिन आपकी मुलाकात हो सकती है, जो आपके लिए बहुत ही अच्छे अनुभव करा सकती है। अब बात करते हैं उपाय की। तो आपको तंदूर में लगी मीठी रोटी गरीबों में बांटने से आपकी आर्थिक स्थिति मजबूत होगी। वीडियो को अंत तक अवश्य देखिएगा, क्योंकि ऐसे ही हम सारे राशि वालों के उपाय भी लेकर आए हैं, तो वीडियो में अंत तक अवश्य बने रहिएगा। चलिए जानते हैं वृषभ राशि वालों के लिए कैसा रहेगा दिन। किसी दोस्तों के साथ में गलत फैमिली अपनी हालात खड़े हो सकते हैं। किसी भी फैसले पर पहुंचने से पहले आपको संतुलित नज़रिए से दोनों पक्ष को जांचने की ज़रूरत होगी। आज आप आसानी से पैसे इकट्ठा कर सकते हैं। लोगों को दिए गए पुराने कर्ज आपको आज के दिन वापस मिल सकते हैं, या फिर किसी नई परियोजना पर लगाने के लिए धन अर्जित कर सकते हैं। हो सकता है कि आप अपने परिवार के लोगों की सभी बातों से सहमत नहीं हों, लेकिन आपको उनके तजुर्बे से सीखने की कोशिश करनी चाहिए। काम के दबाव के चलते मानसिक उथल-पुथल और परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। दिन में समय पे आपको ज़्यादा तनाव नहीं लेना है, आराम करने की ज़रूरत होगी। समय समय का आपको सदुपयोग करना सीखना चाहिए। यदि आपके खास काम करने का मन है तो आज के दिन आपके पास में खाली वक्त रहेगा, जिसमें आप कुछ रचनात्मक करने की कोशिश कर सकते हैं। वक्त को बर्बाद नहीं करना है। शादीशुदा ज़िंदगी के नज़रिए से यह थोड़ा सा मुश्किल भरा वक्त रह सकता है। जब आप अपने परिवार के साथ में समय समय ज़्यादा व्यतीत करते हैं तो थोड़ा सा कहासुनी हो सकती है, लेकिन आज आपको इससे बचने की कोशिश करनी चाहिए। उपाय की बात करें तो काले घोड़े की नाल से आपको बना हुआ छल्ला पहनना चाहिए। इससे आपके स्वास्थ्य में बेहतर देखने के लिए मिलेगा, आपको स्वास्थ्य बेहतर दिखाई देगा। अब बात करते हैं मिथुन राशि की। तो मिथुन राशि वालों के लिए कैसा रहेगा कल का दिन? सेहत को लेकर ज़्यादा देखभाल करने की ज़रूरत होगी। यात्रा आपको थोड़ी सी थकान और तनाव दे सकती है, लेकिन आर्थिक तौर पर आपको फ़ायदा भी साबित होगा। प्रभावशाली और महत्वपूर्ण लोगों से परिचित बढ़ाने के लिए आपका सामाजिक गतिविधियों में आज के दिन आपको मौका मिल सकता है। आप आज प्रेम पूर्वक मनोभाव में होंगे, इसीलिए अपने प्रिय के साथ में कुछ अच्छा समय बिताने की योजना भी बना सकते हैं। कर्म कांड, हवन, पूजन पाठ आदि की योजना पर आप, आपके घर में हो सकती है। जब आपका जीवन साथी जब सारे मनमुटाव भुलाकर प्यार के साथ में आपके पास फिर से आएगा तो जीवन और भी सुंदर लगने लगेगा। प्यार से बढ़कर कोई एहसास नहीं। आपको भी अपने प्रेमी या प्रेमिका से ऐसी बातें बोलनी चाहिए जिससे उनका विश्वास आप में और ज़्यादा बढ़ने लगे, और ज़्यादा प्यार मिले, और ज़्यादा प्यार में नई ऊंचाई प्राप्त कर पाए। अब बात करते हैं उपाय की। तो क्या उपाय करना चाहिए? घर में लाल रंग के पर्दे और चादर आपको प्रयोग में लाने चाहिए। कर्क राशि की बात की जाए कि तो कर्क राशि वालों के लिए कैसा रहेगा कल का दिन, तो आपको जल्द से जल्द अपने जज्बात को काबू में करने और डर से आज़ादी पाने की ज़रूरत है, क्योंकि ये आपकी सेहत के लिए नुकसानदायी हो सकता है, आपकी सेहत पर ख़राब असर डाल सकता है और अच्छी सेहत का मज़ा लेने में आपसे वंचित कर सकता है। जो लोग अब तक पैसे को बिना वजह से उड़ा रहे थे, आज उन्हें अपने आप पर काबू रखने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होगी और धन की बचत करने की ज़रूरत होगी। रिश्तेदारों के साथ में अपने संबंधों को फिर से तरोताज़ा करने का दिन रहने वाला है। रोमांस को झटका लगेगा। रोमांटिक जो प्यार भरे लोग हैं, प्यार में जो पड़े लोग हैं, उनको थोड़ा सा झटका लग सकता है। आपके कीमती तोहफे भी आज के दिन कोई जादू नहीं कर पाएंगे। अगर आप अपनी चीज़ों का ध्यान नहीं रखें तो आज खोने की या कोई चोरी होने की संभावना हो सकती है। शादीशुदा ज़िंदगी के नज़रिए से यह थोड़ा सा मुश्किल भरा वक्त रह सकता है। अपने जीवन साथी के साथ में एक कैंडल लाइट डिनर संभव हो सकता है। आपकी हफ्ते भर की थकान दूर हो सकती है अगर आप कैंडल लाइट डिनर पर जाते हैं तो। उपाय की बात करें तो नदी में आपको सफ़ेद या काले तिल बहाने से आपके प्रेम संबंध में मधुरता आएगी। सिंह राशि की बात की जाए तो सिंह राशि वालों के लिए बेकार के ख्याल अपनी ऊर्जा बर्बाद कर सकते हैं। आप बेकार के ख्याल सोच सोच कर अपनी ऊर्जा बर्बाद ना करें, बल्कि इसे सही दिशा में लगाएं। आपको कमीशन, लाभांश या रॉयल्टी के ज़रिए फ़ायदा हो सकता है। प्यार, मेलजोल और आपसी जुड़ाव में इजाफा हो सकता है। हर रोज़ प्रेम में पड़ने की अपनी आदत को आपको बदलना चाहिए। दिन को किसी अच्छा, दिन को कैसे अच्छा बनाया जा सके, इसके लिए आपको अपने लिए समय निकाल कर सीखना होगा। कोई व्यक्ति अपने जीवन साथी में जीवन साथी में काफ़ी दिलचस्प दिखा सकता है। हो सकता है आपकी जो भी जीवन साथी है उनके साथ में आपका कोई भी व्यक्ति जिसे आप जानते हैं या जिससे आना जाना लगा रहता है वो दिलचस्प दिखा सकता है, लेकिन दिन के आखिरी तक आपको एहसास होगा कि इसमें कुछ गलत नहीं था। ठंडा पानी पीने से आज के दिन आपको बचना होगा, नहीं तो स्वास्थ्य में थोड़ी सी खराबी आ सकती है। उपाय की बात करें तो बड़ के पेड़ पर दूध चढ़ाना चाहिए या फिर गीली मिट्टी का तिलक लगाना चाहिए, इससे आपका स्वास्थ्य ठीक रहेगा। कन्या राशि की बात की जाए तो कन्या राशि वाले के लिए कैसा रहेगा कल का दिन? कोई आपका मूड खराब कर सकता है, लेकिन ऐसी चीज़ों को खुद को काबू में नहीं करना चाहिए। व्यक्ति व्यर्थ की चिंताएं और परेशानी आपके शरीर पर नकारात्मक असर डाल सकती है और आपकी त्वचा से जुड़ी कोई समस्या पैदा कर सकती है। रियल एस्टेट और वित्तीय लेने देन के लिए आज का दिन बहुत ही अच्छा रहने वाला है। रिश्तेदार के यहाँ से कोई छोटी यात्रा आपके लिए भागदौड़ भरे दिन के लिए हो सकती है। आज का दिन आपका थोड़ा सा भागदौड़ भरा दिन हो सकता है। आराम और सुकून देने वाली साबित कम साबित होगी, साबित होगी लेकिन थोड़ी सी कम साबित होगी। मोहब्बत के मोर्चे पर देखा जाए तो आज आपकी तुतली बोली बोलेगी, क्योंकि आपका जो महबूब होगा, आपका जो प्रेमी होगा, आपकी रसीक कल्पनाओं को अमली जामा पहनाने के लिए तैयार होगा। इस राशि के जातक आज खाली वक्त में रचनात्मक काम करने का प्लान बना सकते हैं, लेकिन उनका ये प्लान पूरा नहीं हो पाएगा। विवाद में एक कि एक लंबी कड़ी आपके रिश्तों में कमज़ोरी ला सकती है, अतः इसके इसे हल्के में नहीं ले, आपको इसको हल्के में नहीं लेना है। ठंडा पानी आज के दिन आपको पीने से बचना होगा, नहीं तो आपके स्वास्थ्य में खराबी आ सकती है। उपाय की बात करें तो सरसों के तेल से तेल में अपना मुख देखकर दान दान करने से आपका जो स्वास्थ्य होगा वो अच्छा बना रहेगा। तुला राशि की बात की जाए तो तुला राशि वालों के लिए कैसा रहेगा आज का दिन? आज आप खुद को सुकून में और ज़िंदगी का लुत्फ़ उठाने में सही मनोदशा में पाएंगे। आज के दिन आप सुकून से जी सकते हैं, खुद पर आपको बहुत ज़्यादा भरोसा होगा। आज के दिन जो दिन होगा आप बहुत ज़्यादा लुत्फ़ उठाएंगे उस दिन का। विदेश में पड़ी आपकी कोई ज़मीन आज के दिन अच्छे दामों में बिक सकती है, जिससे आपको मुनाफा होगा। आपका जीवन साथी आपकी सहायता करेंगे और मददगार साबित होंगे। आपकी आंखें इतनी चमकीली है कि वे आपके प्रेम की अंधेरी रात को भी रोशन कर सकती है। छात्र छात्राओं को आज अपने काम को लेकर कल पर नहीं टालना चाहिए। आपको जब भी खाली समय मिले अपना काम पूरा कर लेना चाहिए। ऐसा करना आपके लिए बहुत ही हितकारी साबित होगा। यह दिन शादीशुदा ज़िंदगी के लिए बहुत ही खास दिन रहने वाला है। जीवन का आनंद अपने लोगों को साथ लेकर चलने में यह बात आज आपको स्पष्ट रूप से समझ आ सकती है। उपाय की बात करें तो सफ़ेद फूल और कुछ पैसे सहित आपको जल में प्रवाहित प्रवाहित जल में आपको बहा देना चाहिए। ऐसा करने से आपकी जो सेहत है वो बेहतर बनी रहेगी। वृश्चिक राशि की बात की जाए तो वृश्चिक राशि वालों को क्या उपाय करना चाहिए, साथ ही उनका दैनिक राशिफल कैसा रहने वाला है। अपने बच्चे का प्रदर्शन आज आपके बहुत ही खुशी भरा दिन दे सकता है, बहुत ही खुशी भरा दिन देगा आपको। बच्चों की तरफ से आज खुशी मिल सकती है। भागीदारी वाले व्यवसायों को और चालाकी भरी आर्थिक योजनाओं में निवेश नहीं करना चाहिए। घर बदलने के लिए आज का दिन बहुत ही बढ़िया रहने वाला है। आज रोमानिया का मौसम ज़रा ख़राब लग, ख़राब सा हो सकता है, क्योंकि आपका साथी आपसे आज कुछ ज़्यादा अपेक्षा करेगा। अगर आप किसी विवाद में उलझ जाए तो आपको तल्ख टिप्पणी करने से बचना होगा। मुमकिन है कि आपका जीवन साथी आज आपके लिए पर्याप्त समय नहीं निकाल पाएंगे। बिना किसी का साथ पाए भी आज के दिन आप भरपूर आनंद उठा पाएंगे। अब बात कर लेते हैं उपाय की, तो चावल या चांदी माता से लेकर अपने पास रखने से आपकी जो आर्थिक उन्नति है उसमें आपको सहायता मिलेगी। धनु राशि की बात की जाए, धनु राशि वालों के लिए कैसा रहेगा कल का दिन? दूसरों से, दूसरों के साथ में आज के दिन आप खुशी बांट सकते हैं। इससे आपको अपनी सेहत में और ज़्यादा उन्नति देखने के लिए मिलेगी। माली माली सुधार की वजह से ज़रूरी खरीदार, खरीदारी करना आपके लिए बहुत ही आसान होगा। किसी बुज़ुर्ग की सेहत की चिंता का सबक आपको सीखने के लिए मिलेगा। प्रेम सीमित होता हुआ दिखाई देगा। आज के दिन आप प्रेम में बहुत ज़्यादा पड़े हुए दिखाई देंगे। सभी सीमाओं के परे रहेगा आज का दिन आपका प्रेम। आपने ये बातें पहले भी सुनी होगी, लेकिन आज वह दिन है जब आप अगर चाहे तो यह खुद महसूस कर सकते हैं। कोई रोचक मैगज़ीन या उपास, कोई पाठ पुस्तक या जो भी आप पढ़ना चाहते हैं, आज के लिए, आज के दिन आप ये चीज़ें पढ़ सकते हैं। बहुत ही अच्छी तरीके से पढ़ने में व्यतीत कर सकते हैं, जो कि आपके लिए बहुत ही लाभदायक साबित होगा। आपके जीवन साथी का आनंद सौंदर्य बाहर की, बाहर भी पूरी तरीके से महसूस कर पाएंगे। कोई फिल्म या नाटक देखकर आज आपका मन पहाड़, पहाड़ों वाले एरिया में जाने का कर सकता है। उपाय की बात करें तो पारिवारिक जीवन में खुशहाली के लिए पुरुष मस्तक, मस्तिष्क पर लाल टीका लगाएं और गृहिणी लाल सिंदूर का प्रयोग करें। मकर राशि वालों के लिए बात की जाए तो आज का दिन आपके लिए बहुत ही सेहत में बहुत ही बेहतरीन रहने वाला है। अगर आप छात्र हैं और विदेश में जाकर पढ़ाई करना चाहते हैं तो घर की आर्थिक तंगी आज आपके माथे पर शिकन ला सकती है। घर में कुछ बदलाव आपको काफ़ी भावुक बना सकते हैं, लेकिन आप अपनी भावनाओं में को उनके सामने साबित करने में कामयाब रहेंगे, जो आपके लिए खास है। आपका प्रिय आपसे भरोसे और वादे की ज़रूरत कर सकता है। आज आपके प्रिय को भरोसे और वादे मांग सकता है आपसे। घर में कुछ छोटे सदस्यों को साथ लेकर आज आप किसी पिकनिक पे या शॉपिंग पार्क वगैरह में जा सकते हैं। वैवाहिक जीवन में सब कुछ अच्छा महसूस होगा। सुबह की ताज़ी धूप आज आपको नई ऊर्जा प्रदान करेगी। उपाय की बात करें तो पारिवारिक जीवन को अच्छा करने के लिए आपको लोहे के बर्तनों का दान करना चाहिए। गरीबों व्यक्ति में ऐसे दान कर, करना आपके लिए बहुत ही अच्छा साबित होगा। आपके पारिवारिक जीवन में खुशियाँ बनाए रखेगा। कुंभ राशि की बात की जाए तो कुंभ राशि वालों के लिए कैसा रहेगा दिन? मौज मस्ती की यात्राएँ और सामाजिक मेलजोल आपको खुश रखेगा और सुकून भी देगा। यह बात भली भांति समझ ले कि दुख की घड़ी आपको सं, संचित धन आपके काम आएगा। दुख की घड़ी में आपके लिए धन बहुत काम आने वाला है, इसलिए आज के दिन आपको धन संचय करने का विचार बनाना चाहिए। विदेश में रह रहे किसी संबंधी से मिला उपहार आज आपके बहुत ही खुशी दे सकता है। आपका प्यार न सिर्फ परवान चढ़ेगा बल्कि नई ऊंचाइयों को भी छुएगा। दिन की शुरुआत प्रिय की मुस्कान से होगी और रात उनके सपनों से ढलेगी। आपकी कम्युनिकेशन की क्षमता प्रभावशाली साबित होगी। यह आपके पूरे वैवाहिक जीवन में सबसे ज़्यादा स्नेहपूर्व दिन रहने वाला है। मेट्रो में सफ़र करते दौरान आज आपको किसी विपरीत लिंग शख्स से आपकी आंखें चार हो सकती है। उपाय की बात करें तो शराब सिगरेट का प्रयोग न करें, आपकी आर्थिक पक्ष में अच्छी स्थिति बनी रहेगी। मीन राशि की बात की जाए तो आज का दिन मौज मस्ती और आनंद से भरा रहने वाला है, क्योंकि आप ज़िंदगी को पूरी तरीके से जिएंगे आज के दिन। अगर आप यात्रा कर यात्रा पर जाने वाले हैं तो अपने कीमती सामान पर आपको बहुत ज़्यादा ध्यान रखने की आवश्यकता है, नहीं तो चोरी होने की संभावना है। खास करके अपने पर्स को आज बहुत ज़्यादा संभाल कर रखने की ज़रूरत होगी। आज आप में धैर्य की कमी दिख सकती है, इसलिए समय रहते आप संयम बरतें, क्योंकि आपकी तलखी आसपास के लोगों को दुखी कर सकती है। दिन को खास बनाने के लिए आपको स्नेह और उदारता के छोटे-मोटे तोहफे लोगों को दे सकते हैं। अगर कहीं बाहर जाने की योजना है तो वह आखिरी वक्त पर टल सकती है। आज आपको अपने जीवन साथी से एक बार फिर से प्यार हो सकता है। बिना किसी को बताए आज आप घर में छोटी-मोटी पार्टी का आयोजन कर सकते हैं। उपाय की बात करें तो आर्थिक स्थिति को अच्छी करने के लिए आप लहसुन और प्याज की गांठी बहते जल में प्रवाहित कर सकते हैं।
यह था हमारा दैनिक राशिफल। अब हम बात करेंगे पंचांग के बारे में कि आज का पंचांग कैसा रहने वाला है। आज की तिथि षष्ठी रहने वाली है नौ बजकर चौवालीस मिनट तक। नक्षत्र की बात की जाए तो स्वाति नक्षत्र रहने वाला है। योग, गांधा योग रहेगा तीन बजकर छब्बीस मिनट तक। करण की बात की जाए तो आज वनीजा करण रहने वाला है नौ बजकर चौवालीस मिनट तक। उसके बाद में विशिष्ट लग जाएगा नौ बजकर छियालीस मिनट तक। वार की बात की जाए तो आज रविवार होने वाला है। सूर्योदय और सूर्यास्त की बात की जाए तो सूर्योदय सात बजकर बारह मिनट सुबह के समय पर होगा और सूर्यास्त छः बजकर तैंतीस मिनट पर होगा शाम के समय पर। चंद्रोदय की बात की जाए तो चंद्र ग्यारह बजकर तेरह मिनट पर होगा और चंद्रास्त ग्यारह बजकर पाँच मिनट सुबह के समय पर होगा। चंद्र राशि तुला रहने वाली है। पक्ष की बात की जाए तो आज कृष्ण पक्ष रहेगा। शुभ और अशुभ मुहूर्त की बात की जाए तो अशुभ मुहूर्त राहु काल रहने वाला है, जो कि पाँच बजकर आठ मिनट से लेकर छः बजकर तैंतीस मिनट तक रहेगा। शुभ मुहूर्त की बात की जाए तो अभिजीत मुहूर्त बारह बजकर तीस मिनट से लेकर एक बजकर पंद्रह मिनट तक रहेगा। यह था हमारा पंचांग। आज हमने बात करी पंचांग और दैनिक राशिफल की। ये वीडियो, ये जानकारी आपको कैसी लगी, please like, share, subscribe, comment करके अवश्य बताइएगा। जन्म कुंडली बनवाना चाहते हैं, अपनी कोई भी समस्या का समाधान पाना चाहते हैं तो नीचे दिए गए नंबर पर आप हमें संपर्क कर सकते हैं। जय श्री राम।
हर समस्या का समाधान, वो भी घर बैठे बैठे। हम करेंगे आपकी हर समस्या का समाधान। लव प्रॉब्लम हो या breakup problem, intercaste marriage problem हो या मनाना चाहते हैं अपने घर परिवार को, डाइवोर्स प्रॉब्लम हो या पाना चाहते हैं अपना खोया हुआ प्यार, वशीकरण, ब्लैक मैजिक या हो आपका प्यार किसी के वश में और पाना चाहते हैं आप उसे वापस, या पाना चाहते हैं छुटकारा अपनी सौतन से, इन सब समस्याओं का समाधान है हमारे पास। आइए संपर्क कीजिए Jyotish Gyani विशाल शर्मा जी से। अधिक जानकारी के लिए विजिट करें हमारा यूट्यूब चैनल Jyotish Gyani और संपर्क करें। हमारा कॉन्टैक्ट नंबर है seven eight two eight nine one triple two nine. धन्यवाद।